अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान और इंडिया एक बार फिर आमने सामने होने जा रहे हैं। इमर्जिंग एशिया कप के आज दोनों सेमीफाइनल हुए और दोनों मैचेस पाकिस्तान और इंडिया ने जीते। अब फाइनल में हमें पाकिस्तान और इंडिया एक बार फिर आमने सामने दिखेंगे। आपको याद रहे पिछला मैच अभी कुछ दिन पहले पाकिस्तान को इंडिया ने हराया था, जो राउंड मैच था, और अब पाकिस्तान और इंडिया एक बार फिर फाइनल में आमने सामने होंगे। दोनों टीमों ने आज अपने अपने सेमीफाइनल जीते। तमाम डिटेल्स आपको बताएंगे इस वीडियो में। सबसे पहले अगर पाकिस्तान के मैच की बात करें तो पाकिस्तान का मैच आज श्रीलंका ए के साथ था। पाकिस्तान ने श्रीलंका के खिलाफ तीन सौ बाईस रन बना दिए। पाकिस्तान की जानिब से उमैर बिन यूसुफ ने बड़ी अच्छी इनिंग्स खेली, अट्ठासी रन बनाए उन्होंने, और फिर एंड पर आकर दो लोगों ने बड़ी अच्छी इनिंग्स खेली, अच्छा फिनिश किया, जिनमें मोहम्मद हारिस जो कैप्टन भी है उन्होंने पचास बनाई और उनके साथ मुबस्सर ने भी बतालीस रन की अच्छी इनिंग खेली और लास्ट में फिर अच्छा कैमियो खेला मोहम्मद वसीम ने भी। इस तरह पाकिस्तान ने तीन सौ तेईस का टारगेट दिया था श्रीलंका को और श्रीलंका की पूरी टीम दो सौ बासठ पर और आउट हो गई और पाकिस्तान ने साठ रन से इस मैच को अपने नाम किया। श्रीलंका की जानिब से हालांकि दो खिलाड़ियों ने सतानवे सतानवे रन की इनिंग खेली, लेकिन वो मैच को फिनिश ना कर सके। पाकिस्तान की जानिब से अरशद इकबाल को आज मौका मिला, उन्होंने शानदार बॉलिंग करते हुए पांच खिलाड़ियों को आउट किया और पाकिस्तान को मैच जितवाया। श्रीलंका हालांकि एक वक्त पर अच्छा जा रहा था, लेकिन एंड में उन्होंने लगातार विकेटें गंवाई। पाकिस्तान ने लास्ट जो चार विकेटें थी वो छह रन पर तकरीबन ले ली और श्रीलंका को कंप्लीटली वन साइडेड मैच आज पाकिस्तान ने हरा दिया। अगर मैं बात करूं दूसरे मैच की तो इंडिया वर्सेस बांग्लादेश के दरमियान दूसरा सेमीफाइनल खेला गया। इंडिया ने वो मैच अपने नाम किया। हालांकि एक वक्त पर इंडिया लग रहा था कि ये मैच हार सकता है because सिर्फ दो सौ बारह पर इंडिया की ऑल टीम आउट हो गई थी, लेकिन उन्होंने जबरदस्त बॉलिंग करते हुए इस टारगेट को डिफेंड किया। उनके जो यंगस्टर हैं उन्होंने बड़ी अच्छी बॉलिंग की। निशांत सिंधु ने पांच विकेटें हासिल की और तीन विकेटें हासिल की मानव सुथर ने। इस तरह इंडिया ने इस टारगेट को डिफेंड किया। बांग्लादेश ने बड़ा मायूस किया because Bangladesh के सौ पे दो खिलाड़ी आउट थे और उनके फिर एक सौ साठ पे उनकी ऑल टीम आउट हो गई और और एक जीता हुआ मैच उन्होंने हरा दिया, क्योंकि ये मैच बांग्लादेश आराम से जीत सकता था, लेकिन शानदार कमबैक किया इंडिया ने और इंडिया ने अच्छा मैच जीता है। और अब पाकिस्तान इंडिया एक बार फिर आमने सामने होंगे फाइनल में। अगर मैं बात करूं यार इंडिया की, तो इंडिया की अगर मैं टीम देखूं तो एक यंग टीम है। तमाम खिलाड़ी उनके अंडर नाइनटीन से या डोमेस्टिक से आए हैं, लेकिन उसके मुकाबले में अगर हम आज की बांग्लादेश की भी टीम देखें उनमें भी काफी इंटरनेशनल खिलाड़ी थे। सोमिया सरकार हो गए और भी उनके खिलाड़ी थे जो टेस्ट Cricket खेल चुके हैं, इंटरनेशनल खिलाड़ी हैं। पाकिस्तान के भी ऐसे ही हैं, काफी खिलाड़ी इंटरनेशनल खिलाड़ी हैं, लेकिन जो इंडिया की टीम है उनकी मैं ये देखता हूं कि उनमें कोई इंटरनेशनल खिलाड़ी नहीं है, कोई बड़ा नाम नहीं है, तमाम यंगस्टर्स हैं। उनके जो यश धुल कैप्टन हैं बड़े अच्छे प्लेयर हैं, वो भी अंडर नाइनटीन से आए हैं। आज भी उन्होंने छियासठ की एक अच्छी इनिंग खेली जब उनकी टीम लड़खड़ा रही थी, मुश्किल में थी, उन्होंने उसको सहारा दिया, अपनी टीम का टोटल था वो दो सौ ग्यारह तक ले गए और अच्छे वो नजर आए। इससे पहले भी वो सेंचुरी बना चुके हैं। तो ये इंडिया की बड़ी अच्छी टीम है, इंडिया के तमाम खिलाड़ी यंगस्टर हैं। हम इनको इंडिया की सी टीम भी कह सकते हैं, बी भी नहीं, because उनके जो बी टीम है वो तो आप देखें उनमें भी काफी अच्छे अच्छे खिलाड़ी आते हैं, इंटरनेशनल खिलाड़ी आते हैं जो I P L regular खेलते हैं। ये खिलाड़ी तो रेगुलर I P L भी नहीं खेलते, तमाम यंगस्टर्स हैं। लेकिन अगर इसके मुकाबले में हम पाकिस्तान की टीम देखें, पाकिस्तान की टीम में काफी बड़े बड़े नाम हैं। मोहम्मद वसीम जूनियर हैं जो टेस्ट मैच खेल चुके हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं, शाहनवाज दानी पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर चुके हैं, मोहम्मद हारिस हैं, साइम अयूब हैं जो बड़े अच्छे अच्छे खिलाड़ी हैं, कामरान गुलाम हैं जो सीनियर खिलाड़ी हैं, तैयब ताहिर हैं वो भी पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर चुके हैं। तो ये बड़े नाम हैं जो पाकिस्तान की जानिब से खेल रहे हैं। पाकिस्तान इंडिया का भी ये मैच होना है फाइनल तेईस जुलाई को दोपहर डेढ़ बजे पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक ये मैच होगा और एक अच्छा मैच होना चाहिए। पाकिस्तान चाहेगा इस मैच को जीतना, because round back में पाकिस्तान को वन साइडेड शिकस्त दी थी इंडिया ने। पाकिस्तान इसका बदला लेना चाहेगा और इंडिया भी चाहेगा कि दोबारा से पाकिस्तान को मैच हराए, because उनका भी जो जोश होगा, जो कॉन्फिडेंस होगा वो भी हाई होगा। लेकिन पाकिस्तान का भी आज मैच जीतने के बाद पाकिस्तान भी चाहेगा कि हम बदला लें, कम बैक करें, इंडिया को हराएं, क्योंकि पिछला भी जो एशिया कप था वो भी पाकिस्तान ने, जो इमर्जिंग एशिया कप था पाकिस्तान ने जीता था। पाकिस्तान चाहेगा अपना टाइटल डिफेंड करना, लेकिन इंडिया भी चाहेगा कि इस टाइटल को अपने नाम करे, पाकिस्तान को दोबारा हराए और एक अच्छा हमें ये मैच देखने को मिल सकता है।